Good morning everyone, स्वागत है आप सभी का Wisdom Education पे। आज फिफ्थ जुलाई 2020 है, संडे का दिन है और संडे का दिन हमारा फोकस्ड होता है नए सब्सक्राइबर के लिए, नए लोगों के लिए। तो आज बेसिकली हम डिस्कस करेंगे आखिर Dainik Jagran के राष्ट्रीय संस्करण को किस तरह से पढ़ा जाए, किस तरह से Dainik Jagran का राष्ट्रीय संस्करण अगर आप पढ़ते हैं ये UPSC के Prelims में काम दे सकें, Mains में काम दे सकें और Interview में काम दे सकें, और साथ ही साथ किस तरह से इसे कोरिलेट किया जाए, किस तरह से इसे ज्योग्राफी से कोरिलेट कर सकते हैं हम, किस तरह से इन्वायरमेंट से कोरिलेट कर सकते हैं, किस तरह से इकोनॉमिक्स से कोरिलेट कर सकते हैं, किस तरह से आईआर से, इंटरनेशनल रिलेशन से कोरिलेट कर सकते हैं, किस तरह से डिजास्टर मैनेजमेंट से कोरिलेट कर सकते हैं। ये सारे के सारे टॉपिक आपको पढ़ना है। इनफैक्ट Dainik Jagran के राष्ट्रीय संस्करण का जो न्यूज़ होता है, कुछ न्यूज़, उसको आप हिस्ट्री से भी कोरिलेट कर सकते हैं, उसको आर्ट एंड कल्चर से भी आप कोरिलेट कर सकते हैं। जितना अधिक कोरिलेशन आप सीखेंगे, जितना अधिक कोरिलेट करना आप सीखेंगे, उतना ही आसान हो जाएगा UPSC या STATE PCS, right. तो चलिए शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल पे नए हैं तो Subscribe कर दें, पुराने हैं तो लाइक कर दें, शेयर करें, कमेंट करें। कोई क्वेश्चन पूछना है कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। सबसे पहले आज का क्वेश्चन, अगर वीडियो आपने देखना शुरू किया है तो इस क्वेश्चन का जवाब आप हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। वीडियो के आखिर में इस पे मैं डिस्कस कर दूंगा। ये क्वेश्चन UPSC ने 2018 में पूछा था। UPSC Prelims 2018 का ये क्वेश्चन है। हमने भी अप्रत्यक्ष तौर पे आपके साथ कई बार डिस्कस किया है, हालांकि प्रत्यक्ष तौर पे डिस्कस नहीं किया। तो क्वेश्चन क्या है कि India enacted the Geographical Indication of Good Registration and Protection Act 1999 in order to comply with the obligation to, यानी हम जीआई टैग की जो चर्चा करते हैं, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग की जो चर्चा करते हैं, भारत सरकार ने जो अधिनियम लाया था ज्योग्राफिकल इंडिकेशन को लेकर के 1999 में, वो किस एक्ट के तहत या किस संस्था के तहत उसको बनाया गया था, राइट। किस संस्था के कहने पे या किस संस्था के ऑब्लिगेशन में उसका निर्माण हुआ। ऑप्शन ए है इसका आईएलओ, ऑप्शन बी है आईएमएफ, सॉरी आईएमजी नहीं है, ये आईएमएफ है, international monetary fund. Option C है अंकटाड, यूएनसीटीएडी, या ऑप्शन डी है डब्ल्यूटीओ, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। ये चारों ही आपके पास ऑप्शन है। इसका जवाब आप में कमेंट सेक्शन में दे दें, वीडियो के आखिर में मैं इस पर डिस्कस कर दूंगा। देखो फर्स्ट पेज पे जो न्यूज है, ये न्यूज आपको विश्वसनीय मापदंडों के अनुरूप होगी कोरोना वैक्सीन, आईसीएमआर का स्टेटमेंट है यह। सबसे पहले मैं आपको वैक्सीन दिखा दूं। ओके, ये जो वैक्सीन है इस वैक्सीन का नाम है कोवैक्सीन। ये आपको दिख रहा है, इस वैक्सीन का नाम है कोवैक्सीन। भारत बायोटेक कंपनी इसको बना रही है, जो हैदराबाद की कंपनी है। और ये जो फोटो है, ये पिक्चर है, मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे डाल दिया है, आप जाकर वहाँ भी देख सकते हैं। ओके, आपने वैक्सीन देखा। अब यहाँ आपको क्या जानकारी होनी चाहिए? सबसे अधिक important UPSC point of view से यह है कि आईसीएमआर के बारे में आपकी जानकारी होनी चाहिए। बेसिक न्यूज़ क्या है? बेसिक न्यूज़ है कि कोवैक्सीन जो वैक्सीन बन रही है, ये जो न्यूज़ है, ये न्यूज़ ये कहता है कि आईसीएमआर ने कहा है कि विश्वसनीय मापदंडों के अनुसार होगा कोवैक्सीन वैक्सीन। यानी जो कोरोना की वैक्सीन हम बना रहे हैं वो डब्ल्यू एच ओ के मानकों के अनुसार होगा, राइट। लेकिन सबसे अधिक इंपॉर्टेंट यहाँ है एक तो वैक्सीन के बारे में आपको जानना, जो पिक्चर मैंने आपको दिखा दिया वैक्सीन का। दूसरा है कि आईसीएमआर के बारे में जानना। देखो, लगातार ये संस्था चर्चा में है, जब से कोरोना वायरस आया है तब से ये संस्था चर्चा में रही है। और ऐसी संस्था जो चर्चा में रही है, आपका फर्ज बनता है कि उसके बारे में A to Z basic concept उसका क्लियर कर लें। इसकी स्थापना कब हुई, कौन इसका अभी डायरेक्टर है, हेडक्वार्टर कहाँ पे है, इसका क्या काम है, ईटीसी, राइट। तो इसके बारे में हम डिटेल से डिस्कस करते हैं और आपको इसी तरह से पढ़ना। ICMR, Indian Council of Medical Research, Bharatiya Ayurvigyan Anusandhan Parishad, ठीक है। इसकी स्थापना 1911 में, 1911 में भारतीय अनुसंधान कोष के नाम से हुआ था। यानी इसकी स्थापना 1911 में किस नाम से हुआ? भारतीय अनुसंधान कोष संघ के नाम से हुआ। और स्वतंत्रता के प्राप्ति के बाद 1949 में इसी भारतीय अनुसंधान कोष संघ को भारतीय अनुसं-, आयुर्विज्ञान, आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद के नाम से गठन किया गया। यानी जो संस्था हमारे पास 1911 में बनी थी भारतीय अनुसंधान कोष संघ, उसको 1949 में कन्वर्ट कर दिया गया है भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद, यानी ICMR, Indian Council of Medical Research. Clear है? विश्व के सबसे पुराने आयुर्विज्ञान संस्थान में से एक है और इस परिषद को भारत सरकार के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के तहत वित्तीय सहायता प्रदान किया जाता है। यानी स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मिनिस्ट्री जो है इसी के तहत ये संस्था आती है और ये संस्था को ये मिनिस्ट्री फिनांस करने का काम करती है। हेडक्वार्टर भी याद रखना कि हेडक्वार्टर कहाँ है इसका, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। और साथ ही साथ जो है केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जो होते हैं इनके शासी, इनके परिषद के जो है शासी निकायों के अध्यक्ष होते हैं। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है जिसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए।
तो इस तरह से हमने बेसिक कॉन्सेप्ट देखा कि आईसीएमआर का कहाँ इसकी शुरुआत कब हुई, इसकी स्थापना कब हुई, राइट, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, ये बेसिक मापदंड है, इतना आपको जानकारी होना चाहिए। यूपीएससी और STATE PCS में कई बार क्वेश्चन पूछा है और फिर भी क्वेश्चन इसको पूछा जा सकता है। तो इस तरह से आपको नॉर्मली पढ़ना है पेपर, यानी ये जो न्यूज़ है थोड़ा सा जानकारी ले लो, न्यूज़ क्या है थोड़ा सा बेसिक जानकारी ले लो और उसके बाद जो उसके बेसिक कॉन्सेप्ट में चले जाओ। यूपीएससी नॉर्मली बेसिक कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन पूछती है। बेसिक कॉन्सेप्ट क्या हुआ कि आईसीएमआर के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। देखो, चीन ने नहीं, WHO ने सबसे पहले दी कोरोना वायरस की सूचना। यहाँ पे देखो, यहाँ WHO ने क्या कहा था पहले, सबसे पहले तो न्यूज चलते हैं कि न्यूज क्या है। न्यूज यह है कि सबसे पहले WHO का कहना था कि जो कोरोना वायरस है जो स्प्रेड हुआ है विश्व में चीन के वुहान से, इसकी सूचना सबसे पहले उन्हें डब्ल्यू एच, आ, चीन ने दिया। WHO ने कहा कि हमें इसकी सूचना चीन से प्राप्त हुई है, लेकिन आज WHO कर रहा है कि चीन ने अब हमें कोरोना वायरस की सूचना नहीं दी। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है कि WHO ने आगे कहा है कि कोरोना वायरस के बारे में चीन में उसके कार्यालय ने सबसे पहले सूचित की, चीन ने नहीं। यानी WHO का कहना है कि चीन ने हमें कोरोना वायरस के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं दिया, चीन के अंदर जो WHO का कार्यालय है वहाँ से सबसे पहले हमें पता चला है कि चीन में कोरोना वायरस का संक्रमण फैल चुका है। क्लियर है? तो ये तो बेसिक न्यूज हो गया कि WHO accept किया है कि चीन ने उसे इन्फॉर्मेशन नहीं दिया कोरोना वायरस को लेकर के। उसे इन्फॉर्मेशन कौन दिया कि WHO का जो कार्यालय चीन में है वो कार्यालय ने उसे इन्फॉर्मेशन दिया। अब देखो यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से चूंकि WHO लगातार चर्चा में बना हुआ है, जब से कोरोना वायरस शुरू हुआ है तब से चर्चा में बना हुआ है। आपको ये बेसिक कॉन्सेप्ट यही हुआ है कि WHO के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। ये पूछा जा सकता है यूपीएससी या STATE PCS में। WHO क्या हुआ कि स्वास्थ्य क्षेत्रों के लिए संयुक्त राष्ट्र की एक विशेषीकृत एजेंसी है, इसको अंग्रेजी में कहा जाता है स्पेशलाइज्ड एजेंसी। संयुक्त राष्ट्र की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है WHO. इसकी स्थापना 1948 में हुआ था। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है जेनेवा में, स्विट्जरलैंड की जेनेवा में इसका हेडक्वार्टर है। यूनाइटेड नेशन की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है। एक सौ चौरानवे देश, 194 देश WHO का सदस्य हैं और 150 से अधिक देशों में WHO का कार्यालय है और साथ ही साथ 6 क्षेत्रीय रीजनल कार्यालय भी हैं WHO का। क्लियर है?
एक अंतर सरकारी संगठन है। अंतर सरकारी, अंतर सरकारी मतलब क्या होता है कि जब सरकार और सरकार मिल करके किसी संगठन का पार्ट होते हैं तो उसे अंतर सरकारी संगठन कहा जाता है। और सामान्यतः अपने सदस्य देशों के स्वास्थ्य मंत्रालयों के सहयोग से ये कार्य करता है। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 7 अप्रैल को हुआ था, ये भी याद रख लेना, काफी इंपॉर्टेंट है। 7 अप्रैल 1948 को इसकी स्थापना हुआ था और यही कारण है कि 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। क्लियर है? तो इतना बेसिक कॉन्सेप्ट आपको जानकारी होना चाहिए डब्ल्यू एच ओ के बारे में। अब देखो यहाँ पे जो ये इंफॉर्मेशन है, ये न्यूज अधिक इंपॉर्टेंट नहीं है। न्यूज क्या है कि प्राइम मिनिस्टर चाहते हैं कि ये जो मार्ग है दौलत बेग ओल्डी मार्ग जो लेह से जोड़ता है, इस मार्ग की शुरुआत हो जाए, जल्द से जल्द इसका काम पूरा किया जाए। इस साल तक इसका काम पूरा हो जाना चाहिए, जो काम बचा हुआ वो कंप्लीट होना चाहिए। आपके लिए यहाँ लोकेशन अधिक इंपॉर्टेंट है। दौलत बेग ओल्डी रोड का लोकेशन क्या है? ओके, लोकेशन पे हम आ गए। आप ये जो है, ये जो मैं, आ, ये जो पिक्चर है, ये पिक्चर मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे जाकर डाल दूंगा, आप जाकर के वहाँ से देख सकते हो उसका एग्जैक्ट लोकेशन क्या है। तो ये, ये जो रोड है, ये लाल जो दिख रहा है, ये दौलत बेग ओल्डी रोड है। यहाँ जो पार्ट है ये लेह हो गया, और ये जो पार्ट है दौलत बेग ओल्डी, ये लोकेशन को कहा गया जो चीन के काफ़ी निकट है। ये चीन का जो है, ये भारत का ही पार्ट है, अक्साई चीन, जो 1962 में चीन ने इस पर कब्जा जमा लिया था, चीन इस पर अधिकार कर चुका है। तो इसके निकट से ये रास्ता यहाँ पे गुजरती है। क्लियर है? तो लोकेशन याद रख लेना, दौलत बेग ओल्डी रोड का लोकेशन यह है, ये लेह से लेकर के दौलत बेग ओल्डी तक ये रोड जाती है और दौलत बेग ओल्डी लगभग लास्ट सीमा है भारत की। इसको लेकर के चीन की आपत्ति क्यों हुई? चीन को इसके लिए आपत्ति हुई कि चीन कह रहा है कि नहीं, ये सारा का सारा जो पार्ट है, ये पार्ट है एक्सटेंडेड तिब्बत का पार्ट है, राइट। इसलिए यहाँ पे आप रोड निर्माण नहीं कर सकते हैं। और इसी को लेकर के गलवान घाटी में डिस्प्यूट हुआ है चीन और इंडिया को बीच, इसलिए ये रोड काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस रोड के लिए चाइना इंडिया पे आक्रामक हुआ और भारत ने कहा है कि ये हमारे सोवरेनिटी का प्रश्न है, हम अपने क्षेत्र में कुछ निर्माण करें उससे आपको फर्क नहीं पड़ना चाहिए। तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से आप इसका लोकेशन याद रखें।
देखो, इस न्यूज़ में आपको बस लोकेशन आपको याद रखना चाहिए, लोकेशन से अधिक इंपॉर्टेंट नहीं है। बस ये जान लेना कि जो गलवान घाटी में डिस्प्यूट हो रहा है, ये डिस्प्यूट के पीछे भी गौलत, दौलत बेग ओल्डी रोड जो है, चाइना इसको जिम्मेदार मानता है, राइट। चाइना कुछ भी जिम्मेदार माने, हमें उससे कोई लेना देना नहीं है, बस लोकेशन आप जाकर देख लेना। अब यहाँ पे देखो, प्राइम मिनिस्टर मोदी का लद्दाख दौरा हुआ और लद्दाख दौरा में जो है वहाँ पे सिंधु नदी गए वो, और सिंधु नदी की वो पूजा अर्चना की। सिंधु नदी भारत के लिए भी एक पवित्र नदी मानी जाती है। अब यहाँ से दो चीज़ें आपको जानकारी होनी चाहिए यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से। एक तो आपको उसकी सिंधु नदी क्या है, सिंधु नदी का उद्गम स्थल कहाँ से होता है, क्लियर है। और दूसरा है कि सिंधु समझौता जो हुआ था 1960 में, वो क्या समझौता है। ये दोनों ही चीज़ें आपको जानकारी होनी चाहिए। साथ ही साथ ज्योग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, भौगोलिक दृष्टिकोण से आपको सिंधु नदी तंत्र के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। तो चलते हैं हम सबसे पहले सिंधु नदी। सिंधु नदी एशिया की सबसे लंबी नदियों में से एक है। यह जो है पाकिस्तान, भारत के जम्मू कश्मीर और चीन के तिब्बत, यानी तीन देश में यह बहती है। चीन के तिब्बत से शुरुआत होता है और पाकिस्तान में जाकर के यह फाइनली अरब सागर में गिर जाता है। इसका उद्गम स्थल कई बार पूछा है वो क्वेश्चन, खास करके वन डे एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा है कि सिंधु नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है। तो याद रख लेना, तिब्बत के निकट मानसरोवर है और मानसरोवर से ही इसका उद्गम स्थल है। और अधिक मैं बोलूं तो सिन का बाबा, सिन का बाबा नाम की जलधारा से इसका उद्गम माना जाता है। इंपॉर्टेंट है, आप याद रख लेना, सिंधु नदी का उद्गम स्थल तिब्बत के मानसरोवर से पाया जाता है। यहां से यह नदी तिब्बत और कश्मीर में बहती है और उसके बाद नंगा पर्वत के उत्तरी भाग से घूम के ये दक्षिण पश्चिम में पाकिस्तान की ओर गुजरती है और फिर जाकर के अरब सागर में गिरती है। तो ये सबसे अधिक यहाँ पे इंपॉर्टेंट आपके लिए यह है कि इसका उद्गम स्थल कहाँ है, तो तिब्बत के मानसरोवर के पास से इसका उद्गम स्थल है। अब देखो, सिंधु, सिंधु नदी समझौता कब हुआ था, तो 1960 में, 1960 में भारत और पाकिस्तान के बीच में सिंधु नदी समझौता हुआ था, जहां भारत की तरफ से प्राइम मिनिस्टर नेहरू जी थे, वहीं पाकिस्तान की तरफ से अयूब खान साहब थे, इन्होंने साइन किया था। तो नेहरू जी और अयूब खान ने साइन किया था सिंधु जल संधि 1960 पर।
ये भी क्वेश्चन पूछता है कि इसकी मध्यस्थता किसने किया था? इसकी मध्यस्थता वर्ल्ड बैंक ने किया था। काफ़ी सरप्राइजिंग है कि इस तरह की चीज़ों का मध्यस्थता कभी वर्ल्ड बैंक नहीं करता है, लेकिन भारत की सिंधु जल संधि जो हुआ था नाइनटीन सिक्सटी एट, अ, सिक्सटी में भारत और पाकिस्तान के बीच में, इसकी मध्यस्थता वर्ल्ड बैंक ने की थी। अब देखो इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखो कि सिंधु नदी, झेलम नदी और चिनाब नदी का पानी जो है वो पाकिस्तान को जाएगा और रावी, ब्यास और सतलज का पानी इंडिया को मिलेगा। तो इस तरह से अगर कंक्लूड करो कि सिंधु, झेलम और चिनाब मिलकर के लगभग 80% पानी जो है वो हमने पाकिस्तान को दे दिया और इंडिया के खाते में महज तीन नदी बची, रावी, ब्यास और सतलज छोटी नदी है। इससे टोटल जो सिंधु नदी तंत्र का है पानी, उसका महज 20% ही भारत को मिलता है, 80% आपको पाकिस्तान को मिलता है। अब देखते हैं हम लोकेशन। ओके, ये लोकेशन है, यहाँ से देखो ये नदी जो है इंडस नदी यानी सिंधु नदी है, ये यहाँ से ऐसे करके यहाँ से और ये यहाँ से यहाँ से क्रिएट होता है। यहाँ पे है आपको तिब्बत का मानसरोवर, यहाँ से शुरुआत होता है। यहाँ पे ये श्योक नदी है, श्योक नदी जो है इसकी सहायक नदी हुई, उसके बाद गिलगिट नदी इसकी सहायक नदी हुई, और अंत जो है ये पाकिस्तान होते हुए यहाँ पे कराची के पास जो है सिंध के पास ये अरब सागर में गिर जाती है। इसकी जो पांच सहायक और इम्पॉर्टेंट नदी है, एक तो सिंधु हो गया, दूसरा देखो ये झेलम हो गया और तीसरा ये चिनाब हो गया। ये तीनों ही नदी हमने दिया है पाकिस्तान को। उसके बाद भारत को कौन कौन सा नदी मिला? एक नदी ये देखो ब्यास नदी है, एक नदी रावी नदी है और एक ये सतलज नदी है। ये तीनों का पानी इंडिया यूज कर सकता है। बाकी जो है रेस्ट नदी जो है सिंधु नदी, चिनाब नदी और झेलम नदी, ये तीनों का पानी यूज करेगा पाकिस्तान। क्लियर है? तो इस तरह से आप इसको मैप को देख सकते हैं, मैप को समझ सकते हैं और ये मैप भी मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा। तो देखो उम्मीद करता हूं कि ये न्यूज़ किस तरह से पढ़ना चाहिए, ना सिर्फ आपने सिंधु नदी के बारे में जाना, बल्कि सिंधु नदी के साथ साथ आपने यह जाना कि सिंधु नदी समझौता क्या है, आपने सिंधु नदी का मैप जाना। तो इस तरह से आपका कंप्लीट हो जाएगा ये टॉपिक सिंधु नदी तंत्र और साथ ही साथ सिंधु नदी समझौता। तो इस तरह से आपको पढ़ना, ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर ने वहाँ पूजा किया, ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट सिंधु नदी के बारे में आपको जानना है।
देखो यहाँ पे जो है एक न्यूज है कि दक्षिणी चीन सागर में ड्रैगन को अमेरिका की चुनौती, क्लियर है। अब यहाँ पे लौटो कि फिलीपींस ने चीन को दी कड़ी चेतावनी। फिलीपींस, फिलीपींस के दक्षिणी चीन सागर में चीन के जो सैन्य अभ्यास को लेकर गंभीर चेतावनी जारी की है। फिलीपींस का दावा है कि चीन का यह सैन्य अभ्यास उनके क्षेत्र में हो रहा है, राइट। और वहां पे एक जो है दक्षिण, देखो यहाँ पे दिया हुआ है दक्षिणी चीन सागर में विवादास्पद पार्सल द्वीप पे चीन और वियतनाम दोनों अपने दावे कर रहे हैं। तो दक्षिणी चीन सागर को लेकर के हम चलते हैं, पार्सल द्वीप का भी हम लोकेशन देखेंगे, ये लोकेशन वाइज काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लेकिन उससे पहले आपको एक समझौता के बारे में जानकारी होना चाहिए। यूनाइटेड नेशन का यह समझौता है, सीमा, समुद्री सीमा को लेकर के एक समझौता होता है। मान लो कि भारत की ये सीमा है, तो भारत जो है कहाँ तक अपने मछुआरे को भेज सकता है, कहाँ किस क्षेत्र तक भारत उत्खनन कर सकता है, किस क्षेत्र तक भारत जो है समुद्र में रिसर्च कर सकता है, इसको लेकर के एक समझौता हुआ था। विश्व के प्रत्येक देश एक फिक्स्ड सीमा के तहत समुद्र का उत्खनन कर सकते हैं, समुद्र का उपयोग कर सकते हैं। तो ये समझौता का नाम है UNCLOS, U N C L O S, United Nation Convention of Law of Sea, संयुक्त राष्ट्र कानूनी समुद्री कानूनी संधि। क्लियर है? तो ये एक अंतर्राष्ट्रीय समुद्र, अ, समझौता है जो विश्व के सागरों और महासागरों पर अपने देश के अधिकार और जिम्मेदारी का निर्धारण करता है कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है, जहां आपका जमीन है उसमें सागर में कितना रिस्पॉन्सिबिलिटी आपका होना चाहिए, क्या अधिकार आपका होना चाहिए। संयुक्त राष्ट्र ने यह कानून को 1982 में अपनाया था, लेकिन यह नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे से प्रभाव में आया। क्लियर है? उन्नीस सौ बेरासी में ये इसको अपनाया गया था, लेकिन 1994 से उन्नीस सौ चौरानवे से ये प्रभाव में आया। भारत 1995 में जो है इस संगठन का पार्ट बना, इसे अपनाया, इस समझौता को अपनाया और इसके तहत तीन चीज़ों की चर्चा की गई है जो अक्सर आपने सुना होगा। पहला तो आंतरिक वाटर क्या है, इंटरनल वाटर। यह बेस लाइन की भूमि के किनारे होता है तथा इसमें खाड़ी और छोटे खंड शामिल होते हैं। यानी जो है सीमा के आसपास, जैसे भारत का जो है मान लो ये बाउंड्री हुआ, इसके आसपास का जो छोटा छोटा क्षेत्र होगा या इंटरनल जो वाटर होगा उसको लेकर के कहा जाता है इंटरनल वाटर। जो नदी तंत्र हुआ हमारा, या अगर हमारी जो सीमा है उस सीमा के आसपास मान लो कोई झील हो गया, जैसे वेम्बनाड झील हो गया, आ, जैसे कह सकते हो पुलिकट लेक हो गया, तो ये सारे के सारे इंटरनल पार्ट हुआ, आंतरिक जल हुआ।
उसके साथ है प्रादेशिक सागर, टेरिटोरियल सी। यह बेस लाइन से 12 समुद्री मील दूरी तक फैला होता है। इसके हवाई क्षेत्र समुद्र, सीबेड और सब सॉइल पे तटीय देशों की संप्रभुता होती है और इसमें सभी जीवित और गैर जीवित संसाधन शामिल है। जैसे मान लो भारत की ये सीमा हुई तो यहाँ से 12 समुद्री मील जो डिस्टेंस होगा उस पर पूरी तरह से भारत सरकार का अधिकार होगा। प्रादेशिक सागर जो होता है उस पर पूरी तरह से उस देश का अधिकार होता है जिस देश की सीमा से 12 समुद्री मील जो है कोई डिस्टेंस होता है उस डिस्टेंस तक जो है उस देश का अधिकार होता है। उसके बाद ये इंपॉर्टेंट है, कई बार वनडे एग्जाम में पूछा है क्वेश्चन कि अनन्य आर्थिक क्षेत्र, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, ये जो है जो सीमा होती है यहाँ से 200 नॉटिकल मील तक जो है ये होता है किसी देश की जो है आ, सीमा से 200 नॉटिकल मील तक जो डिस्टेंस होता है उसे कहा जाता है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। उम्मीद करता हूँ आपको क्लियर हो गया होगा। जैसे मान लो भारत की ये सीमा है तो यहाँ से 200 नॉटिकल मील तक जो है जो सीमा होगी उसे कहा गया है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। वहाँ पे प्राकृतिक और खनिज संसाधन का दोहन कर सकता है, संरक्षण कर सकता है, प्रबंधन कर सकता है और इसका संप्रभु अधिकार होता है। साथ ही साथ कुछ रिस्ट्रिक्शन होते हैं इन देशों को, राइट। तो ये तीनों ही चीज़ें जो है अनक्लॉज के तहत आई थी और अभी ये काफ़ी प्रासंगिक है। अब देखो इस न्यूज़ पे लौटते हैं। अब देखो दक्षिणी चीन सागर में हम लौटे। दक्षिणी चीन सागर को nine China nine dash line भी कहता है। क्यों नाइन डैश लाइन कहता है? देखो यहाँ पे टोटल नौ लाइन होगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। तो ये नाइन डैश लाइन चाइना इसलिए कहता है और कहता है कि ये पूरा का पूरा पार्ट जो है ये चीन का पार्ट। यहाँ पे जो है दो इंपॉर्टेंट आइलैंड है जिसपे कई देशों का डिस्प्यूट है। एक तो पार्सल आइलैंड है जिसपे चीन और वियतनाम, ये वियतनाम है ये वाला पार्ट और यहाँ पे चीन है। तो ये दोनों ही देश के बीच में डिस्प्यूट का क्षेत्र है पार्सल आइलैंड। और दूसरा है स्पार्टली आइलैंड। ये दोनों को जाकर के नाम याद रख लेना, स्पार्टली आइलैंड और पार्सल आइलैंड। ये यूपीएससी इस तरह का जो डिस्प्यूटेड लोकेशन होता है जरूर पूछता है। अगर पिछले पाँच वर्ष का क्वेश्चन आपने एनालिसिस किया होगा या देखा होगा तो आपको पता होगा कि जो दो देशों के बीच में डिस्प्यूटेड लोकेशन होता है या क्षेत्र होता है यूपीएससी उस पर अधिक फोकस करता है, Prelims में जरूर पूछता है। तो अब देखो जो हमने बताया था कि 200 नॉटिकल मील तक जो है किसी देश जो है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है उस देश का, वहाँ तक वो रिसर्च कर सकता है, लेकिन चाइना इसका उल्लंघन करता है। ये जो क्षेत्र है ये 200 नॉटिकल मील से कहीं अधिक डिस्टेंस में है। इसके बावजूद चीन का कहना है कि पूरा का पूरा क्षेत्र यहाँ से लेकर के यहाँ तक पूरा का पूरा क्षेत्र पे चीन का आधिपत्य है। इंपॉर्टेंट क्यों है ये? इंपॉर्टेंट ये है कि बहुत सारा व्यापार जो है यहाँ से होता है। वर्ल्ड का बहुत सारा व्यापार, 50% से अधिक व्यापार इस क्षेत्र से होकर गुजरता है। साथ ही साथ यहाँ पे कई सारे खनिज और मिनरल्स उपलब्ध हैं। यही कारण है कि चीन इस पे दावा करता है और कई बार इस तरह के डिस्प्यूट देखे गए हैं। क्लियर है? अब देखो ये, ये चीन हो गया, ये वियतनाम हो गया, ये जो ग्रीन पार्ट है ये मलेशिया हो गया, ये वाला पार्ट ब्रुनेई हो गया, ये फिलीपींस हो गया, ये ताइवान हो गया। क्लियर है? इन देशों के बीच में साउथ चाइना सी में विवाद है और ये सारा का सारा पार्ट जो है साउथ चाइना सी का ही पार्ट है। तो इस तरह से इस न्यूज़ के तहत हमने क्या देखा कि जो विवादित क्षेत्र हैं Prelims के लिए हमने वो देखा, अनक्लॉज जो संधि है उस संधि को हमने देखा और साथ ही साथ हमने मैप देखा। इसी तरह से आपको UPSC के लिए पढ़ना चाहिए। क्लियर है? देखो हाल के वर्षों, आ, में बदलती नीति को सुधारें, आ, सुधरे हालात, सॉरी बढ़ा निर्यात, हमने कल इस पे डिटेल से डिस्कस किया, आज हम इस पे डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन एक बार जाकर के इसको पढ़ लेना कि भारत और चीन को लेकर के क्या-क्या किया जाना चाहिए, किस तरह से अपना एक्सपोर्ट पॉलिसी इंडिया डेवलप करें, और उसको लेकर के कल हमने डिटेल से डिस्कस किया है। UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है कल का मेरा वो लेक्चर, आप जाकर के कल का लेक्चर देख लेना, प्ले लिस्ट में आपको मिल जाएगा कल का लेक्चर। इसको भी आप देख सकते हो कि सोलर सौर ऊर्जा के क्षेत्र में 12,000 निवेश करेगी CIL यानी कोल इंडिया लिमिटेड। अब देखो ये इंपॉर्टेंट क्यों है। सबसे पहले तो आपको जानकारी होना चाहिए कि भारत ने कॉप इक्कीस में, कॉप इक्कीस क्या है, convention of party 21, United Nation का एक जो महत्वपूर्ण कन्वेंशन हुआ है उसका नाम है UNFCCC। और UNFCCC की जो है इक्कीसवीं मीटिंग जो पेरिस में हुआ था, उस पेरिस में भारत ने डिसाइड किया था कि भारत जो है रिन्यूएबल एनर्जी से, नवीकरणीय ऊर्जा से 175 गीगावाट बिजली उत्पादन करेगी 2022 तक। क्लियर है? और 175 गीगावाट में 100 गीगावाट जो है वो सोलर से करेगी, यानी सौर ऊर्जा से करेगी। और इस 100 गीगावाट में भी 75 गीगावाट, सॉरी 100 गीगावाट में भी देखो ये डाटा मैं बता रहा हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट डाटा है। 175 गीगावाट 2022 तक इंडिया बिजली प्रोड्यूस करेगी रिन्यूएबल एनर्जी से, उसमें 100 गीगावाट प्रोड्यूस करेगी सोलर एनर्जी से, और उसमें भी 40 गीगावाट प्रोड्यूस करेगी रूफटॉप से, यानी छत पे सोलर लगा करके 40 गीगावाट प्रोड्यूस करेगी, और रेस्ट 60 गीगावाट जो है वो प्लांट लगा के प्रोड्यूस करेगी। तो ये न्यूज़ जो है इसी प्लांट का पार्ट है कि एक तरह से प्लांट लगाया जा रहा है भारत का अपना टारगेट को फुलफिल करने के लिए। कमेंट सेक्शन में आपको मुझे ये बताना है, हमने पहले डिस्कस किया है कि भारत ने 2030 तक के लिए अपना टारगेट चेंज कर दिया है। रिन्यूएबल एनर्जी का 2030 का भारत का टारगेट क्या है? You have to write me in comment section कि what is India's target on renewable energy till 2030। Clear है? अब देखो यहाँ पे एमएसएमई सेक्टर को 1 लाख करोड़ से अधिक आवंटित। तो सरकार ने क्या किया था, सरकार ने डिसाइड किया था, देखो यहाँ पे हमने लिखा भी है, इसके बारे में डिस्कस भी पहले किया था कि सरकार जो है एमएसएमई को 3 लाख करोड़ की पैकेज की घोषणा की थी कि सरकार एमएसएमई को 3 लाख करोड़ जो है देगी। अब इसमें ये देखो, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, जिसकी चर्चा इस न्यूज़ में भी की गई है, वो है कि क्रेडिट, आ, सॉरी गारंटी युक्त आपातकालीन क्रेडिट लाइन, यानी credit, आ, guaranteed emergency credit line. ये क्या है? इसका अर्थ हुआ कि जो छोटे कंपनी है, मान लो एक पान का दुकानदार है, तो उसके पास मॉर्गेज करने के लिए बैंक कैसे लोन देता है आपको? बैंक आपको लोन देता है कि अगर मान लो आप, आ, के पास कोई जंपति, संपत्ति है, नॉन मूवेबल संपत्ति है, यानी जमीन वगैरह जो है जिसको आप एक जगह से दूसरी जगह लेकर नहीं जा सकते हो, तो ऐसी संपत्ति का जो है कागज आज सबमिट करोगे बैंक में, अपने जमीन का पेपर मान लो बैंक में आप सबमिट करोगे और उसके बदले जो है बैंक आपको लोन देगी। यहाँ पे ऐसा बात नहीं है, इसलिए इसकी स्थापना किया गया है guaranteed credit, emergency credit line. यानी जो छोटे दुकानदार है, मान लो एक पान का दुकानदार है, एक चाय वाला है, उसको अगर लोन चाहिए तो उसके पास तो मॉर्गेज करने के लिए कुछ है नहीं, कुछ पेपर है नहीं, उसके पास ज़मीन है नहीं, तो उसके लिए जो है उसको किस तरह से लोन मिल जाए इसके लिए लाया गया है गारंटी युक्त आपातकालीन क्रेडिट लाइन। यानी छोटे एमएसएमई को भी इससे किस तरह से फायदा हो सके, किस तरह से वो ऋण ले सके। और इसी का एक पार्ट है कि सरकार एक लाख से करोड़ अधिक से एक लाख से अधिक करोड़ जो है डिस्ट्रीब्यूट कर चुकी है। एक लाख करोड़ से अधिक सरकार डिस्ट्रीब्यूट कर चुकी है, आवंटित कर दी है, और बावन हजार ऑलरेडी डिस्ट्रीब्यूट किया जा चुका है, कर्ज वितरण किया जा चुका है। अब देखो मेंस पर्सपेक्टिव से देखो कि सरकार एमएसएमई को क्यों पैसा दे रही है, कि कीन्स का, जॉन मेनार्ड कीन्स का स्टेटमेंट है आप याद रख लेना, जॉन मेनार्ड कीन्स का स्टेटमेंट है कि अगर देश मंदी की कंडीशन से गुजर रहा हो, देश मंदी में हो, तो ऐसी कंडीशन में सरकार को राजकोषीय घाटा की चिंता नहीं करना चाहिए। सरकार अधिक से अधिक लोगों को पैसा दे। सरकार पैसा डिस्ट्रीब्यूट करेगी तो क्या होगा, मांग क्रिएट होगा, डिमांड क्रिएट होगा। डिमांड क्रिएट होगा तो क्या होगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा। प्रोडक्शन बढ़ेगा तो क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा। एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा तो क्या होगा, इनकम बढ़ेगा। इनकम बढ़ेगा तो क्या होगा, सेविंग बढ़ेगा। और लोगों के पास अधिक सेविंग होगा तो क्या होगा, मांग क्रिएट करेगा वो। और यही कारण है कि ये चक्र जो मूव करेगा, और ये चक्र जरूरी है देश के इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए। इसे कहा जाता है निवेश चक्र, इन्वेस्टमेंट साइकिल, इकोनॉमिक साइकिल भी इसे कहा जाता है। क्लियर है कि अगर मान लो देश रिसेशन से गुजर रहा हो, देश मंदी से गुजर रहा हो, तो सरकार को अपने हाथ खोल देने चाहिए, अधिक से अधिक पैसा डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए, और उसी का पार्ट है यह। तो Prelims पॉइंट ऑफ व्यू से, मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से, दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से हमने आपसे साथ डिस्कस किया इस न्यूज को लेकर के। उम्मीद करता हूं ये न्यूज आपको क्लियर हो गया होगा। देखो, चीन के साथ डेली कुछ ना कुछ चीज़ें आती हैं, आपको डेली पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। आपको मैं बताता हूं कि चीन के साथ आपको क्या जानकारी होना चाहिए। सबसे पहले दोनों देशों के साथ जो है, जो संबंधों का विकास जो सबसे कब से शुरुआत हुआ, यानी ऐतिहासिक संदर्भ हमारा क्या है उसके बारे में आपको जानकारी होना चाहिए। दूसरा जो है आपको जानकारी होना चाहिए कि दोनों के बीच में क्या-क्या सहयोग का पक्ष है। बहुत जगह चीन और इंडिया सहयोग कर रहे हैं। पर्यावरण के मुद्दे पर हम और चीन दोनों मिलकर के काम कर रहे हैं। तो कई सारे ऐसे जगह हैं, पर्यावरण का मुद्दा हो गया, एससीओ हो गया, ब्रिक्स हो गया, यहाँ पे चीन इंडिया मिलके काम कर रहा है। तो सहयोग का क्या-क्या पक्ष है वो जानकारी होनी चाहिए आपको। साथ ही साथ विवाद का क्या-क्या पॉइंट है इसके बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। गलवान वैली को लेकर के क्या डिस्प्यूट है, एनएसजी को लेकर के क्या डिस्प्यूट है, सुरक्षा परिषद की अस्थायी सदस्यता या अस्थायी सदस्यता को लेकर के क्या डिस्प्यूट है, आतंकवाद को लेकर के क्या डिस्प्यूट है, ये जानकारी आपको होना चाहिए। साथ ही साथ आपसे पूछा जाए एज ए UPSC एस्पायरेंट, आपसे पूछा जाए कि आप क्या सुझाव देंगे, तो आपके पास कुछ सुझाव भी होना चाहिए। और इसके साथ साथ वर्तमान में क्या नीति अपनाना चाहिए। आज वर्तमान में आपसे पूछा जाए, मान लो प्राइम मिनिस्टर आपको बुलाएं, बोले कि आप जो है आज के समय में क्या रणनीति अपनाओगे चीन के साथ, तो आज के समय में क्या रणनीति अपनाया जाना चाहिए चीन के साथ, इसकी भी कुछ जानकारी आपको होनी चाहिए, राइट। और साथ ही साथ जो है किस तरह से भारत चीन व्यापार घाटा किस तरह से कम होना चाहिए, ये भी जानकारी आपको होना चाहिए।
और साथ ही साथ कल हमने डिस्कस किया था कि DPIIT का जो है क्या ब्लूप्रिंट है, किस छह सेक्टर में सुधार की वो बात कर रहे हैं ताकि ताकि हम चीन को इनकाउंटर कर सकें। चीन जो मैन्युफैक्चरिंग हब बनना चाह हब है वो भारत की ओर शिफ्ट हो, बहुत सारी कंपनी जो चीन छोड़ के इंडिया आना चाहती है वो इंडिया आ सके, उसका भारत एक मैन्युफैक्चरिंग हब हो विश्व के लिए। इसके लिए DPIIT का छः ब्लूप्रिंट था जिस पे कल हमने डिटेल से डिस्कस किया था। तो ये सारे के सारे चीज़ें बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको चीन के बारे में पता होने चाहिए, राइट। ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए। देखो यहाँ पे जो है सबसे पहली बात तो आपको हांगकांग का इशू क्या है ये आपको जानकारी होना चाहिए। और यहाँ पे ये न्यूज़ क्या है, न्यूज़ ये है कि जो कनाडा व्यापार कर रहा था चीन हांगकांग के साथ, अब उस व्यापार को स्थगित कर देगा या उस पर टैरिफ लगा देगा। क्लियर है? लेकिन आपको बेसिक इंफॉर्मेशन हांगकांग का डिस्प्यूट के बारे में जानकारी होनी चाहिए। इसको भी आप एक बार देख सकते हैं। अब देखो यहाँ पे चूंकि यूनेस्को के बारे में चर्चा है, यूनेस्को के बारे में चर्चा है और काफ़ी इंपॉर्टेंट संस्था है यूनेस्को, संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन, तो इसके बारे में आपको जानकारी होना चाहिए थोड़ा सा। हाँ समय है, मैं डिस्कस कर लेता हूँ यूनेस्को को लेकर के। यूनेस्को का एक यूनाइटेड नेशन का एक अंग है, एक पार्ट। इसका हेडक्वार्टर फ्रांस के पेरिस में है। 1945 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका काम क्या है, इसका काम है कि शिक्षा, प्रकृति, समाज विज्ञान, संस्कृति और संचार के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय शांति को किस तरह से बढ़ावा दिया जाए उसके लिए इसको काम है, ये काम करती है। शिक्षा के माध्यम से, प्रकृति के माध्यम से, सामाजिक विज्ञान के माध्यम से, संस्कृति के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देने का काम करती है, राइट। तो ये बेसिक इंफॉर्मेशन आपको जानकारी होना चाहिए। ओके, देखो आज हमारे पास इतना ही न्यूज़ था, इतना इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो आपको जानकारी होनी चाहिए। अगर आपको, आप दिल्ली में रहते हैं तो आपको पीडीएफ, दिल्ली में रहते हैं तो ये अखबार मिल जाती होगी। Dainik Jagran के राष्ट्रीय संस्करण का अखबार आपको दिल्ली में मिल जाएगा। बिहार में रहते हैं, यूपी में रहते हैं, राजस्थान में रहते हैं, एमपी में रहते हैं, हिमाचल प्रदेश में रहते हैं तो आपको ये न्यूज़ नहीं मिलता होगा। ऐसे कंडीशन में आप हमारा जाकर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना और वहाँ पे मैं ये पीडीएफ आपके लिए प्रोवाइड कर देता हूँ। क्लियर है?
ओके, आज के क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं। हमने जीआई टैग के बारे में चर्चा किया है। कई सारे उत्पाद को जीआई टैग मिलता है। जीआई टैग सिर्फ गुड्स को मिलता है, सर्विस को नहीं मिलता है। ये भी बेसिक इंफॉर्मेशन याद रख लेना। वस्तु को मिलता है, सेवा को नहीं मिलता। और किस संस्था के तहत ये आती है? ये आती है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। वैसे भी याद रख लेना, अगर गुड्स है मान लो, गुड्स मतलब क्या हुआ, कोई सामान हो गया, कोई वस्तु हो गया, चीनी एक गुड्स का पार्ट हो गया, मकई हो गया, ये सारे के सारे गुड्स का पार्ट हुए, इलेक्ट्रॉनिक सामान हो गया। तो गुड्स का अगर मान लो निर्यात किया जाएगा तो निर्यात करने की जिम्मेदारी होती है डब्ल्यूटीओ के। डब्ल्यूटीओ के तहत ये पॉलिसी आता है। तो ऐसी कंडीशन में जीआई टैग जो है, जो भारत सरकार लाई थी 1999 में, वो लाई थी एक ऑर्गेनाइजेशन के तहत जिसका नाम है डब्ल्यूटीओ यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। इसका एग्जैक्ट आंसर हुआ डी। तो उम्मीद करता हूं आज के न्यूज़ से आपको पता चला होगा कि Dainik Jagran को किस तरह से पढ़ना चाहिए, किस न्यूज़ को पढ़ना चाहिए, किस न्यूज़ को छोड़ना चाहिए। जैसे ये फर्स्ट पेज पे ये न्यूज़ दिया हुआ, ये हमारे लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए हमने इस पर डिस्कस नहीं किया। हमने आपके साथ उसी न्यूज़ को डिस्कस किया है जो UPSC या STATE PCS या one day exam point of view से रिलेवेंट था, महत्वपूर्ण था। क्लियर है? वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपने दोस्तों के साथ, अपने कलीग के साथ इसे शेयर कर दें और साथ ही साथ सब्सक्राइब कर दें और, अ, शेयर कर दें। Thank you.